नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं FIR के बारे में। FIR के बारे में जानेंगे, FIR क्या है, FIR की बारे में पूरी प्रोसेस इस वीडियो में हम समझेंगे। FIR क्यों जरूरी होती है, इसके साथ ही FIR दर्ज करने के नियम, इसके साथ ही जो FIR है इसके में संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध में क्या प्रभाव पड़ता है, फिर संज्ञेय अपराध, असंज्ञेय अपराध या गैर संज्ञेय अपराध क्या होते हैं, जीरो FIR क्या होती है, इसके साथ ही यदि FIR दर्ज करने के बाद क्या होता है, यदि FIR दर्ज हो गई तो इसके बाद क्या होगा। इसी वीडियो में हम जानेंगे क्या पुलिस अधिकारी FIR दर्ज करने से मना कर सकता है, यदि मना करता है तो फिर हमें क्या प्रोसेस अपनानी है, और इसके साथ निष्कर्ष। इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी देखेंगे FIR के बारे में। देखते हैं सबसे पहले FIR क्या है और कब दर्ज कराई जाती है। जब भी पुलिस को किसी पीड़ित द्वारा क्राइम से जुड़ी शिकायत दी जाती है तो सबसे पहले पुलिस FIR दर्ज करती है। अपन आपने भी FIR के बारे में बहुत बार सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि FIR क्या होती है? FIR दर्ज करने का मतलब क्या होता है? अगर नहीं तो आज के इस वीडियो को ध्यान से सुनें, क्योंकि आज हम आपको FIR के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। यदि सॉरी यदि आप चोरी होने या किसी आपराधिक गतिविधियों को लेकर पुलिस से शिकायत करते हैं तो पुलिस जांच शुरू करने से पहले कुछ दस्तावेज तैयार करती है। इन दस्तावेजों में जो जानकारी लिखी जाती है, जो आप पुलिस को अपनी शिकायत में बताते हैं, उन्हीं दस्तावेजों को FIR मतलब प्रथम सूचना रिपोर्ट कहते हैं, जो पुलिस पुलिस को पहली बार सूचना दी जाती है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट FIR कहलाती है। इसके साथ ही FIR क्या होती है? FIR यानी प्रथम सूचना रिपोर्ट, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, यह जानकारी होती है जो ड्यूटी पर तैनात पुलिस अधिकारी द्वारा किसी संज्ञेय अपराध के होने पर पीड़ित या पीड़ित के पक्ष में किसी अन्य व्यक्ति की शिकायत पर दर्ज करता है, या तो पीड़ित करता है या अन्य व्यक्ति कर सकता है। किसी भी अपराध के खिलाफ जांच शुरू करने से पहले FIR दर्ज करनी जरूरी होती है। इसी के बाद पुलिस आगे की कार्रवाई शुरू कर सकती है। एक बार FIR दर्ज एक बार FIR दर्ज होने के बाद इसमें दर्ज की गई बातों को बदला नहीं जा सकता है। इसे केवल सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के फैसले पर ही बदला जा सकता है। FIR किसी भी व्यक्ति द्वारा दर्ज कराई जा सकती है। जरूरी नहीं है कि वह पीड़ित हो, घायल हो या चश्मदीद गवाह हो। प्रथम सूचना रिपोर्ट हमेशा तत्काल और बिना समय व्यर्थ किए लिखी जानी चाहिए। लेकिन इसमें लिखा है कि FIR बदल नहीं सकते। जैसे ही आप थाने में जाओगे, FIR लिखवाओगे तो पूरी आपको FIR पढ़ाई जाएगी। यदि आपको वहाँ पे बदलना है, कोई भी शब्द को चेंज करना है, लाइन को, तो आप बदल सकते हैं। यह एक सूचना रिपोर्ट होती है जो संज्ञेय अपराध की स्थिति में समय पर सबसे पहले पुलिस के पास पहुँचती है, इसीलिए इसे प्रथम सूचना रिपोर्ट कहा जाता है। आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन के तहत दर्ज की जाती है प्रथम सूचना रिपोर्ट। तो FIR किसके द्वारा? जो आपराधिक प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन के तहत दर्ज की जाती है। FIR क्यों जरूरी होती है? जैसे कि नाम से ही पता चलता है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट ही वह पहली रिपोर्ट होती है जो पुलिस को अपराध होने की सूचना देती है। FIR क्या करती है? पुलिस को अपराध होने की सूचना देती है। इसी सूचना के आधार पर मानते हुए पुलिस की कार्रवाई शुरू हो जाती है। जो सूचना दी जाती है इसी के बाद पुलिस की कार्रवाई शुरू हो जाती है। अर्थात FIR आपराधिक न्याय प्रक्रिया को गति प्रदान करती है। बिना FIR दर्ज किए पुलिस मामले की जांच शुरू नहीं कर सकती है। यदि मामले की जांच करना है तो FIR जरूरी होती है। FIR दर्ज करने के नियम सबसे पहले देखते हैं। FIR दर्ज कर, करने के लिए कुछ नियम हैं, इसके बारे में हम जानते हैं। FIR तभी दर्ज की जा सकती है जब जानकारी किसी संज्ञेय अपराध से जुड़ी हो। ये संज्ञेय अपराध, असंज्ञेय अपराध हम आगे डिटेल में देखेंगे। तो FIR संज्ञेय अपराध से जुड़ी हो तभी FIR होती है। पुलिस को सूचना मौखिक या लिखित रूप से दी जा सकती है। पुलिस को कैसे मौखिक, या तो आप थाने में जाएं और बोल बोल कर लिखवाएं कि क्या हुआ था और उसकी कॉपी आपको मिलेगी, या फिर आप लिखित रूप में ले जाएं कि ये ये घटना हुई है या ऐसी बात है और आप इस पे एक्शन लें। यह किसी पुलिस अधिकारी द्वारा लिखी गई और हस्ताक्षरित होनी चाहिए और इसके प्रमुख बिंदुओं को दैनिक डायरी में दर्ज किया जाना चाहिए। तो FIR लिखी जाती है तो पुलिस वाले अपने रिकॉल के लिए, उन्हें याददाश्त के लिए एक डायरी होती है, ये उसमें लिख लेते हैं। प्राथमिक सूचना रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट बिना समन समय गवाए दर्ज की जानी चाहिए ताकि कोई मामले में हस्तक्षेप कर उसे उसमें मिलावट या झूठ शामिल न कर सके। एक बार FIR दर्ज होने के बाद उसे बदला नहीं जा सकता है। सिर्फ थाने में जब आप FIR लिखवा रहे हैं तभी आपको पढ़ने की अनुमति है, तभी बदलने की। लिख गई एक बार, फिर उसके हिसाब से बदला नहीं जा सकता। केवल न्यायालय के फैसले पर ही इसे बदला जा सकता है। आगे देखते हैं हम संज्ञेय और गैर संज्ञेय या फिर असंज्ञेय अपराध क्या होते हैं।
संज्ञेय अपराध वह अपराध होते हैं जिनमें पुलिस किसी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है। ऐसे मामलों में जांच के लिए पुलिस को न्यायालय से किसी आदेश की जरूरत नहीं होती है, यानी पुलिस के पास अपराध की जांच स्वयं करने का अधिकार होता है। इन मामलों में पुलिस बिना वारंट के किसी को भी पकड़ सकती है। इसके बाद है गैर संज्ञेय असंज्ञेय अपराध। ऐसा अपराध होता है जिसमें गिरफ्तारी के लिए पुलिस अधिकारी को वारंट की आवश्यकता होती है। अपराध की जांच करने के लिए पुलिस को न्यायालय की अनुमति लेनी पड़ती है। शिकायतकर्ता आदेश के लिए न्यायालय की मदद ले सकता है। उसके बाद न्यायालय शिकायतकर्ता की शिकायत पर पुलिस को जांच का आदेश दे सकता है, दे सकते हैं न्यायालय। गैर संज्ञेय अपराध मामले में सीआरपीसी की धारा 155 के तहत FIR दर्ज की जाती है। तो हमने आपको बताया संज्ञेय और गैर संज्ञेय अपराध क्या है। इसके साथ ही FIR का पूरा वर्णन देखेंगे, संपूर्ण जानकारी। आगे देखते हैं जीरो FIR. जीरो FIR क्या होती है भाई? जब किसी पुलिस स्टेशन को किसी अन्य पुलिस स्टेशन के अधिकार क्षेत्र में किए गए कथित अपराध की जानकारी मिलती है तो वह एक प्राथमिक सूचना रिपोर्ट FIR दर्ज करता है और उसे आगे की जांच के लिए संबंधित पुलिस स्टेशन को भेज देता है। एक प्रकार से FIR को जीरो FIR कहा जाता है। किसी भी क्षेत्र विशेष के लिए थाने का एक पर्सनल क्षेत्र होता है कि यहाँ यहाँ के हमें क्राइम रोकना है। उस अधिकार क्षेत्र से अगर बाहर का व्यक्ति कोई आके FIR लिखाता है तो वो लिख के संबंधित थाने को पहुंचवा देते हैं। इसे हम जीरो FIR रिपोर्ट कहते हैं। इस तरह की FIR कोई नियमित नंबर नहीं होता है। जीरो FIR मिलने के बाद संबंधित स्टेशन के पुलिस एक नई FIR दर्ज करते हैं और अपनी जांच शुरू कर देते हैं। तो जो FIR पहुंचवाते हैं तो इसमें कोई नंबर वगैरह नहीं होता है। संबंधित जो पुलिस स्थान है वो FIR दर्ज करके और जांच शुरू कर देता है। इसके साथ ही FIR दर्ज होने के बाद क्या होता है? तो FIR दर्ज होने के बाद पुलिस द्वारा किए जाने वाले कार्य कुछ इस प्रकार होते हैं। पुलिस मामले की जांच शुरू कर सकती है और गवाहों के बयान के साथ अन्य व्यक्तिगत सामग्री के रूप में प्रमाणित इकट्ठा कर सकती है। तो वो प्रमाण इकट्ठा करेगी। जैसे मान लीजिए किसी ने कहा कि मुझे लाठी से मारा, तो वह कोशिश करेगी कि वहां जाए, पूछताछ करे, अगर लाठी मिलती है तो वहां से प्रमाण के रूप में लाए। कानून के अनुसार पुलिस संदेह व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है। जिस व्यक्ति पर संदेह है उसे गिरफ्तार कर सकती है। जब शिकायतकर्ता के आरोपों की पुष्टि करने के लिए पर्याप्त सबूत मिल जाते हैं तो आरोप पत्र दाखिल किया जाता है। यदि पर्याप्त सबूत नहीं मिलते हैं तो सबूत नहीं मिलने का उल्लेख करते हुए अंतिम रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी जाती है। सबूत अगर मिलते हैं, यदि लाठी से मारा है, लाठी मिल जाती तो अच्छी बात है, नहीं मिलती है तो ये सब न्यायालय को बता दिया जाता है।
नेक्स्ट, अदालत यदि जांच रिपोर्ट से सहमत नहीं है तो वह आगे की जांच का आदेश दे सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, यदि आरोपी व्यक्ति का पता नहीं चलता है तो एक अनट्रेड रिपोर्ट दर्ज की जाती है, अज्ञात की अज्ञात हुआ। यदि किसी तरह से अपराध न होने की पुष्टि होती है तो रद्दीकरण रिपोर्ट दर्ज की जाती है। जैसे मान लीजिए किसी ने कहा कि इस वाले चौराहे पे ऐसा ऐसा हुआ, वहाँ कुछ हुआ ही नहीं हो ऐसा, तो फिर ये <clears throat> आगे देखते हैं, क्या पुलिस अधिकारी FIR दर्ज करने से मना कर सकता है? पुलिस अधिकारी किसी मामले की जांच करने से मना कर सकते हैं, लेकिन FIR दर्ज करने से मना नहीं कर सकते हैं। ये उनकी ड्यूटी होती है। अगर ऐसा हुआ तो आप उसकी शिकायत कर सकते हैं। पुलिस अधिकारी द्वारा FIR दर्ज करने से मना करने पर क्या करें? यदि पुलिस अधिकारी कहते हैं कि हम FIR नहीं लिख रहे तो आपको उस स्थिति में क्या करना है? यदि पुलिस थाना में आपकी FIR दर्ज नहीं होती है तो आप सीधे संबंधित एसपी या आप सीआरपीसी की धारा एक सौ छप्पन तीन उन्नीस सौ तिहत्तर के तहत स्थानीय मजिस्ट्रेट से मामले की शिकायत कर सकते हैं। या तो आप इसके साथ ही एसपी के पास जाएंगे और वहाँ पे आप आवेदन देंगे, या फिर आप मजिस्ट्रेट से शिकायत कर सकते हैं। धारा के तहत एक मजिस्ट्रेट के पास जांच के आदेश का अधिकार होता है। यदि आपकी FIR दर्ज नहीं हो रही तो उसके बारे में जानकारी। मजिस्ट्रेट शिकायत का संज्ञान ले सकता है और पुलिस को मामले की जांच करने और रिपोर्ट दर्ज करने के लिए कह सकता है। यदि कोई मामला पाया जाता है तो मजिस्ट्रेट थाना प्रभारी को FIR दर्ज करने और मामले की गहनता से जांच करने के आदेश दे सकते हैं। तो ये रहा आपका, यदि कोई FIR दर्ज ना करे तो आपको क्या करना है। इसके साथ ही हम देश के देखते निष्कर्ष, इस पूरे का निष्कर्ष क्या निकला। यदि आप FIR कराना चाहते हैं तो उसकी जानकारी मिली। इसके साथ ही अगर आप FIR दर्ज करते हैं तो संज्ञेय अपराध में होती है या फिर गैर संज्ञेय अपराध में होती है। इसके साथ ही हमने आज देखा कि FIR यदि दर्ज ना की जाए तो हमें क्या करना है, FIR क्यों दर्ज की जाती है, इसे प्रथम सूचना रिपोर्ट क्यों कहते हैं, ये हमने सभी जाना। उम्मीद करता हूँ कि FIR क्या है और कब दर्ज की जाती है। अगर यदि FIR दर्ज नहीं की जाती है पुलिस अधिकारी द्वारा तो हमें क्या करना जरूरी है, जरूरी होना चाहिए इन चीज़ों की जानकारी। मैंने अपनी तरह से पूरे पूरी कोशिश की है कि प्रथम सूचना रिपोर्ट FIR से संबंधित सभी जानकारियां आप तक पहुंचाने की, ताकि आप इस विषय पर परेशान ना हो। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।